किसी भी गाव ये शेहर की विकास का अंदाजा वहाँ की सड़कूं और रासों की सिती से लगाया चाह सकता है इस सर पर बात अगर दिग्रस तहसल के लाख रायची ग्राम की की जाए तो यहाँ का प्रमुकरास्ता अतियंत खस्ता हाल हो चिका है जिससे न सर्फ लाख रायची गाव की कथी त्विकास की पोल उजागर रही है बलकि इस गाव को लेकर जैन प्रतिनीदियों की उच्छ कोटी की उदासिंता भी खुल कर सामदे आ रही है दिगरे स्तहसर से कुछी दूरी पर बसी लाख रायाची गाव की प्रमुकरास्तों की दुर्विवस्ता यहाँ की ग्रामिनों के लिए जी का चंचाल साबित हो रही है बारिश की चलती चगह चगह पर पसरे गड़ों में पानी भर जानी और सड़क पर कीचर की भरमार से इस गाव का चंचीवन अस्तविस्त हो चुका है अंदाजन साड़े तिन से चार हजार के आबादी वाली इस गाव की और चंप्रतिनीदियों का कतई ध्यान नहीं है खेती के काम जोर उपर है वही विभिन्द बिमारी से करसित मरीजों गरभवती महलाओ और बुजर और बच्चों को इस रास्तों से गुजर कर खेत दवा खानी और बाजार की और आना जाना पड़ता है इसलिए लाक रायाची गाव की इस प्रमुक रास्ते पर हमेशा ही आवाजा ही लगी रहती है ऐसे में उक्त रास्ते की दैनिय सिती के चलती यहाँ से गुजरने वाले रागीरों वाहन चालकों को बेतहाशा चद्दुजहत का सामना करना पड़ता है मालुमों कि कई बार लाग ग्राम पंचयाद की और से निर्मान कारे विभाग पंचयाद समीती आदी कारेले को लाग गाव की सरकों की मरमत की मांग की गई लेकिन संबंदित विभाग ने इस काम को मंजूरी देना तो दूर इस और कोई गंभिरता तक नहीं दिखाई हाला कि हाले में परीसर की आश्रागाव की प्रमुक सरक बनाए गई है इसके लावा परीसर में राज्य महामार और समरुती महामार की योशना की तहट रास्तों की विकास चारी है जबकि विगत में लाग गाव की उबर घावर रास्तों पर हुई सरक दुर घटना में कई जखमी हुई तो कुछ एक ने अपनी जान भी कवाई है इसके लावा आए दिन स्थानिय लाख रायजी निवासियों में खराब सरकों की बदोलत पीट दर जोड़ों की दर की शिकायत पड़ रही है बावजुद इसकी चन प्रतिनी दियो सहित प्रशासन की हट धर्मता अपनी जगाब बरकरार है ग्रामिनों की और से लाख रायजी के प्रमुक रास्तों और अंदुरिनी सरकों के मरमत की पुर्च और मांग की जारी है बीसेन नियूस के लिए दिकरसी जुबेर खान की रिपोर्ट